Hello everyone, my name is Anish Singh Thakur. Welcome to a very special knowledgeable video जहां पे टेक्निकल एनालिसिस के एडवांस लेवल पे जाएंगे, प्लस वही एडवांस लेवल हमारे करंट सिचुएशन में फिट बैठ रहा है, तो इससे नॉलेज भी बढ़ेगा और हम पैसे भी बना सकते हैं आने वाले हफ्ते में। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं। टुडे इस थंबनेल को देखा होगा आपने, टाइटल पढ़ा होगा आपने, निफ्टी के पास चार दिन लिखा हुआ है। किस चीज के लिए चार दिन है, क्या हुआ ऐसा? यहाँ पे एक Breakaway गैप का फॉर्मेशन हुआ है। Breakaway गैप क्या होता है पढ़ लेते हैं। Breakaway gap is a term used in technical analysis which identifies a strong price movement through support or resistance. A gap is the difference between open and breakaway gap का एग्जांपल दिखाता हूं आपको यहाँ पे। तो बेस्ट ये देखो, यहाँ पे दिख रहा है आपको एक एग्जांपल कि यहाँ पे प्राइस एक या तो पैटर्न में, या तो डबल टॉप, ट्रिपल टॉप, या तो किसी कंसोलिडेशन को गैप तोड़ दे। यहाँ पे इस पॉइंट से देखो रेजिस्टेंस था, यहाँ पे तोड़ नहीं पा रहा था मार्केट, बार बार इस वेज को नहीं तोड़ पा रहा था, तोड़ दिया। अगर मान लो ये फॉरेक्स होता या क्रिप्टो होता तो गैप नहीं होता, तो यहाँ पे क्या होता है, इसके बदले एक स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल, अगर एक strong bullish engulfing green candle तोड़ेगी तो आप लॉन्ग जाओगे ना। जब Breakaway गैप, अगर मैं यहाँ पे लिखता हूं आपके लिए Breakaway गैप, ओके, ऐसे करके आपके सामने रख देता हूं, तो कुछ समझ में आ रहा है क्या? तो अगर मैं नहीं, कुछ समझ में नहीं आ रहा होगा। अगर मैं यहाँ पे आउट लिख दूं बस, तो do you see break out थोड़ा रिजेंबल कर रहा है वर्ड यहाँ पे। इफ यू सी ब्रेक के बाद अवे वर्ड को अगर मैं रिमूव कर दूं और आप अगर मैं ब्रेक आउट लिख दूं तो it it is a break out gap. Okay, चलो मैं दिखाता हूं आपको। अगर मार्केट ऐसे ब्रेक करता है तो उसे break out, breakaway gap कहते हैं। तो अब Breakaway गैप ना मैं आपको ना पहले थोड़ा सा पीछे लेके जाता हूं निफ्टी में ही, और आपको ना यहां लेके आता हूं। ठीक है, let me show you some breakaway gap in Nifty, just one minute. There are so many breakaway gaps in Nifty, I will show you the good one जो आपको बहुत ज्यादा अच्छे से समझ में आए। ठीक है, okay, look at this one. यहां देखो, यहां पे आपको दिख रहा है मार्केट एक हाई बनाया, लगातार नीचे गिरा, उसके बाद ठीक है फॉल किया, उसके बाद मार्केट फिर से ट्राई किया, पहले तो ट्राई करता है बीस सितंबर को, नहीं जा पाया, फिर ट्राई करता है बाईस सितंबर को, नहीं जा पाया, बाईस को दो बार ट्राई किया, नहीं जा पाया, बाईस को तीसरी बार ट्राई किया, नहीं जा पाया, क्लोज हो गया। भाई तेईस को खुलता है सीधे ऐसे करके, जब ये ऐसे करके खुलता है तो ये दिख रहा है आपको, अगर मान लो इसके बदले अगर मार्केट बंद नहीं होता तो इसके बदले क्या होता है, यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल होता। तो ये ब्रेकआउट को जब गैप करता है तो उसको कहते हैं Breakaway गैप। अब Breakaway गैप क्या होता है, स्ट्रॉन्ग होता है। अगर इसमें अगर मैं वॉल्यूम चेक करूं, इसमें तो दिखेगा नहीं, आप चेक करना वॉल्यूम किसी स्टॉक में या निफ्टी फ्यूचर्स में हैवी वॉल्यूम्स दिखेंगे आपको। और फिर एक अगर, अगर ये Breakaway गैप क्या होता है, फेल भी होता है। अगर ये Breakaway Gap market बंद होते होते, इंट्राडे वाले को तो तुरंत घुसना चाहिए, स्विंग वालों को थोड़ा देर बाद घुसना चाहिए। यहाँ पे स्विंग वाले के काम नहीं आया, इंट्राडे वाले के काम आया। बट यहाँ पे देखेंगे अगर मार्केट वापस इस लेवल को टेस्ट करता है और होल्ड कर जाता है तो स्विंग वाले के लिए भी बहुत बेनिफिट हो जाता है। तो this is one example of breakaway gap where you see a strong bullish momentum like this. अब मैं आपको और एग्जांपल दिखाता हूं एक अच्छे Breakaway Gap का। Let's say over here, okay, this is a great example over here. देखो यहाँ पे फिर से मार्केट आपको दिख रहा है कि there is a strong resistance. 17 अगस्त को यहाँ पे मार्केट इसे ब्रेक नहीं कर पा रहा है, 17 अगस्त को, 18 अगस्त को नहीं ब्रेक कर पा रहा है, फिर से 25 अगस्त को ट्राई करता है, नहीं ब्रेक कर पा रहा है, फिर से ट्राई करता है 27 अगस्त को नहीं कर पा रहा है। जब ऐसा कोई पैटर्न, जब ऐसा कोई डबल टॉप, ट्रिपल टॉप या कोई ऐसा एक रेजिस्टेंस को मार्केट ब्रेक करता है, कर दिया भाई ब्रेकआउट। अगर यहाँ पे कैंडल, अगर यहाँ पे गैप नहीं होता, ये क्रिप्टो या फॉरेक्स होता तो ग्रीन कैंडल तोड़ती, तो मल्टी लेवल ब्रेकआउट हुआ, काफी अच्छा रेजिस्टेंस तोड़ा, तो इसे कहते हैं Breakaway Gap. बात क्या है ना गाइस, ये वीडियो स्पेशल इसलिए है क्योंकि पहली बार बेरिश मार्केट में वो चीज मिली है। कितने दिनों से देख रहा हूं, a lot of my students ask me down trend में क्या मतलब, कुछ नहीं डाउन ट्रेंड में भी ध्यान नहीं देना आपको, जब डाउन ट्रेंड आएगा तब बात करेंगे, वो टाइम आ चुका है। आज ही मेरा डिस्कशन हुआ मेरी टीम के साथ, तो मैं सोचा यूट्यूब पे भी इस वीडियो को डालूं। It's a very important topic that will help a lot of you. तो जैसे ब्रेकआउट आया, इंट्राडे वाले को तो घुसना ही है, घुसना ही है इंट्राडे वाले को, तो स्विंग वाले को घुसना ही यहाँ कहीं जब मार्केट बंद हो जाए। इसमें रूल्स बता देता हूं, देयर आर 3 रूल्स, फटाफट तीनों रूल बता देता हूं, तीनों रूल बता दूंगा तो आपको बढ़िया हो जाएगा। Breakaway Gap का यूज कैसे करते हैं। पहला तो मार्केट बोलता है कि जब Breakaway Gap बनता है ना, तो सबसे पहले कोई price pattern, double top, triple top, chart pattern टूटना चाहिए, तो टूट रहा है double top, triple top, V pattern भी है हेड एंड शोल्डर जैसा, इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर जैसा। Point number 1। Point number 2, heavy volumes होने चाहिए। आप देख लेना यार, 27 अगस्त की डेट देख लेना, 30 अगस्त की, 30 अगस्त को निफ्टी फ्यूचर्स खोल लेना, खोल लेना क्या, मैं आपके सामने खोल देता हूँ ना, उसमें क्या है तो बेटर हो जाएगा आप सबके लिए। 30 अगस्त को मैं निफ्टी फ्यूचर खोलूंगा, Nifty sectors, Nifty futures will come over and 30 August. Okay, this is the time, 30 August. Okay, मैं यहाँ पे वॉल्यूम इंडिकेटर चालू करूंगा। Look at the indicator, look at the volumes over here. Do you see a spike in volume जब ये ब्रेकआउट आ रहा है? तो जब ये ब्रेकआउट यहाँ पे आ रहा है, जब ये ब्रेकआउट, ये देखो फ्यूचर का चार्ट थोड़ा सा अलग है, but you see this, you see, देखो you see spike in breakout, higher breakout के साथ जब मार्केट तोड़ता है तो यहाँ पे Breakaway Gap कंफर्म होता है, हाई वॉल्यूम। तीसरा पॉइंट कि एक रीटेस्ट होता है स्विंग ट्रेडर के लिए, क्योंकि कई बार मार्केट क्या करता है, वापस से ऐसे, ये तो सीधे स्ट्रेट अप हो गया, नीचे आ जाता है और इस लेवल को वापस से कंफर्म करता है, जब नया हाई बनाता है तो कंफर्म होता है। तो बुक नॉलेज के हिसाब से तीनों पॉइंट होने चाहिए। अब मैं बुक नॉलेज के हिसाब से नहीं चलना चाहता, मैं आपको अपने हिसाब से बताना चाहता हूँ practically. You see this over here, यहाँ पे हम लोगों को शॉप बाय करना है। जब एक रेजिस्टेंस टूटता है तो मार्केट यहाँ पे क्लोज देता है, स्विंग ट्रेडर घुसता है, फिर से मूवमेंट, फिर से बड़ा मूवमेंट, फिर से बड़ा मूवमेंट, और एक काफी अच्छा मूवमेंट आता है जब तक एक एग्जॉशन गैप नहीं बनता, जो कि ये बना यहाँ पे, जो दिन का लो तोड़ता है। मैं ज्यादा कंटिन्यू नहीं करूंगा, अभी प्रेजेंट टेंस पे ले आऊंगा। अब मैं बोलता हूं, what do you mean by a bullish market and what do you mean by a bearish market? If you ask me on a higher time frame, if you ask me on a higher time frame, जब मार्केट डेली टाइम फ्रेम पे, मतलब एक लॉन्ग टर्म की बात कर रहा हूं मैं, शॉर्ट टर्म में तो घंटे के टाइम फ्रेम पे भी 200 मूविंग एवरेज के नीचे जाएगा तो मैं उसको वी, बेरिश मानूंगा। Lower high, lower high, lower high दिख रहा है अपन को काफी समय से, लोअर हाई, लोअर हाई बना रहा है वो, काफी समय से बना रहा है, काफी समय से बना रहा है वो, ठीक है। तो बट ना उससे अच्छा है ना आप एक काम करते हैं, डेली टाइम फ्रेम का 200 मूविंग एवरेज खोलते हैं। देखा आपको, ये डेली टाइम फ्रेम इनपुट पे मैंने डेली कर दिया है, डेली टाइम फ्रेम का 200 मूविंग एवरेज। ये जो लाइन है क्या है, ये डेली टाइम। अगर इस लाइन के नीचे मार्केट कहते हैं हम बेरिश है, इस लाइन के ऊपर बुलिश है, नीचे बेरिश है। अभी अब एक काम करते हैं, हमें मालूम चल गया ना 200 मूविंग एवरेज का है, मैं यहाँ पे एक, मैं यहाँ पे एक लाइन खींच लेता हूँ और इसे हटा देता हूँ आसानी के लिए। अब यार देखो, आपको दिख रहा है क्या, लाइन की भी जरूरत नहीं, छोड़ो। आपको दिख रहा है क्या यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है, मतलब मार्केट इसके नीचे नहीं गया, दिख रहा है क्या आप लोगों को? बिल्कुल दिख रहा होगा। एक बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल था, मार्केट ने गैप से तोड़ दिया इतना बड़ा, क्या बन गया? This is called a breakaway gap. This is the first breakaway gap of this situation जो बनता है। अभी Breakaway Gap बन गया तो मतलब कि अब एक जोन बन गया है ये वाला जो आपके सामने यहां दिख, एक जोन बन गया। एक्चुअली वो जोन बनेगा यहां पे, ब्रेकआउट यहां से आया था, और दूसरा बनेगा करीबन करीबन यहां से, यहां मान लो, चलो इसी, इसी को मान लेते हैं। अगर इसको मानेंगे तो मार्केट ने क्या किया, मैंने बोला ना इस गैप को फिल करने की कोशिश की, नहीं कर पाया और वापस आ गया। अब एक बात बताता हूं, गैप्स को हम we also call gaps. What is gap? What do you mean by a gap? Gap is always called an emotional point. Emotional point क्योंकि जो बंदे ने यहाँ पे बाय किया, जितने लोगों ने यहाँ पे बाय किया ना, बहुत गंदा ट्रैप होगा। They have teaser leave their situations. और जितने लोगों ने यहाँ पे शॉर्ट किया, they are too happy, they want to sell the market more. तो जितना ज्यादा फाइट होता है बियर्स में और बुल्स में, इसीलिए ये गैप बहुत इमोशनल पॉइंट है। यहाँ पे बियर्स ने फिर से पावर दिखाया, बुल्स नहीं कर पाए। This is also called an emotional point. Now coming back to the remove technical point, तो पहला हो चुका है एक Breakaway Gap. अब क्या है, मैंने बोला ना रीटेस्ट होता है। मार्केट ने एक नहीं दो बार रीटेस्ट किया। दो बार रीटेस्ट करने के बाद very interestingly I take you again, again there was Pattern over here. Do you see this pattern? If you look at the pattern very, uh, अगर ध्यान से देखोगे तो you will see नहीं ब्रेक कर पा रहा है, ब्रेक किया सस्टेन नहीं कर पा रहा है, नहीं ब्रेक कर पा रहा है। It is kind of a not a pure text book head and shoulder, but this is a head and shoulder pattern over here कि मार्केट नहीं ब्रेक कर पाया, कर पाया तो सस्टेन नहीं कर पाया, अभी फिर नहीं ब्रेक कर पाया, और हमको एक शॉर्ट टर्म सपोर्ट मिलता है ये वाला। हम्म, और क्या होता है, फ्राइडे के दिन आपके सामने है, फ्राइडे दिन मार्केट बंद होता है और सीधे फिर से एक Breakaway गैप देता है। तो guys this the second time a breakaway gap formed over here, and this is the thing कि मार्केट अगर जब तक कि इसको ब्रेक करके यहाँ पे क्लोजिंग नहीं देता ना डेली टाइम फ्रेम पे, मैं मानता नहीं कि गैप फिल हुआ है, लेकिन मार्केट तो यहाँ क्लोजिंग दे दिया। तो अब मैं आपको एक बताना चाहता हूँ कि अब मैं डेली टाइम फ्रेम पे लेके आऊंगा तो you see this is the strong level over here, this is the very important level over here. मैं सीधे लाइन ही खींच देता हूं, आपके लिए आसान हो जाएगा। नंबर देख लो यार कहाँ पे, दिस इज द, मतलब मार्केट एनालिसिस आपके लिए मैं निफ्टी का भी कर दिया, बाकी कल STOCKS कल बता दूंगा। 16,337 is the first number and then 16,496। ये जो गैप है ना बहुत इंपॉर्टेंट है। अब टेक्स्ट बुक कहती है, कौन, मैं नहीं, किताब कहती है कि एक जो Breakaway गैप है अगर वो 1 से 4 दिन के अंदर फिल नहीं हुआ। अच्छा एक इंपॉर्टेंट चीज बता दूं, ये सारा का सारा कहानी जो है ना कहां हो रहा है, 200 मूविंग एवरेज के नीचे। अब बेस्ट पार्ट ये है कि मार्केट ने एक गैप डाउन दिया, रीटेस्ट लिया 200 मूविंग एवरेज से, वापस से बेरिशनेस दिखा दी। It's a straight thing कि मार्केट यहाँ पे, अब ना बात ध्यान से सुनना, कई लोग मेरी बात आधी अधूरी सुनते हैं और बोलते हैं, जैसे मैंने पिछले बार बोल दिया था कि मार्केट गैप अप ओपन होगा, बट मैं गैप डाउन ओपन हो गया। कोई बोल रहा अरे भाई तुम्हें तो कुछ नहीं पता। अरे भाई सुनो, अगर तुम्हें एस्ट्रोलॉजी चाहिए ना तो गूगल करो एस्ट्रोलॉजी इन trading, है ना, ऐसे लिखो एस्ट्रोलॉजी इन trading, और ये जो महान भाव मिलते हैं, महान लोग मिलते हैं ना, ये जाओ ना इन लोग के पास, जाओ इनके पास जाओ, मेरे पास मत आओ। फिर देखो यूट्यूब खोलो और फिर लिखो यहाँ पे एस्ट्रोलॉजी इन trading और जाओ इनके पास। क्यों ऐसा मैं मजाक क्यों कर रहा हूं, ऐसा क्यों बोल रहा हूं मैं, ऐसा क्यों बोल रहा हूं? क्योंकि पता है मैं तो वही बोलूंगा जो डेटा बोलेगा। मैं कोई एस्ट्रोलॉजर नहीं हूं, मैं टेक्निकल एनालिस्ट हूं। डेटा क्या बोलता है, जो डेटा बोलेगा मैं वही बोलूंगा। मेरा आदत नहीं होशियारी करने का, जबरदस्ती की बातें करने का। डेटा क्या बोलता है, उस वक्त डेटा कह रहा था मार्केट गैप अप खुलेगा, तो मैं डेटा की अभी भी बोलोगे ना, मैं बिल्कुल मेरा तुक्का नहीं लगाना चाहता, मेरा तुक्का कभी लगेगा कभी नहीं लगेगा, और ऐसा करके मैं गुमराह नहीं करना चाहता लोगों को। मैं क्लियरली कह रहा हूं, अभी डेटा कहता है Singapore Nifty 100 point gap down खुलेगा, गैप अप भी खुल जाए तो मैं अभी भी बोलूंगा प्रेजेंट टेंस के हिसाब से गैप डाउन खुलेगा, इसलिए मैंने बोला। इसलिए अब जो मैं बात बोलने वाला हूँ ध्यान से सुनना, नहीं तो आप बोलेंगे आपने बोलता ऊपर जाएगा, आपने बोलता नीचे जाएगा। नहीं ना ऊपर, मैं बता रहा हूँ आपको as per the situation it's a strong bear market. मैंने वॉर के ऊपर वीडियो भी बनाया था, आपको बताया था मार्केट 20 से 30% डाउन चला जाता है, एक, एक 20 से 30% डाउन चला जाता है एक बेयर, एक बेयर मार्केट में रिसेंट हाई से। अगर रिसेंट हाई में तीस परसेंट भी नीचे आऊंगा ना, देखो अगर मैं अपने टॉप हाई से, तो भी आपको दिखेगा, तो भी आपको दिखेगा वहां कहीं पे इंपॉर्टेंट लेवल्स है, मतलब यहाँ पे भी इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं, यहाँ पे भी इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं और यहाँ पे भी इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं। तो बहुत सारे सपोर्ट है अभी जो हम आ सकते हैं। अब आएंगे कि नहीं उस पर बात करते, सॉरी मेरी आदत नहीं ज्यादा घुमा के बात करने की, मैं सीधे पॉइंट पे आऊंगा, आ गए पॉइंट पे। तो बात यह है कि फिलहाल जो प्राइस एक्शन है ना, break down and retest and again going down, there are two breakaway gaps starting from this point to this point, जो ट्राई किए फिल होने का, फिल पूरा नहीं कर पाए, नीचे की तरफ क्लोजिंग दे दी। तो अगर चार दिन के अंदर मार्केट इस गैप को फिल करके इसके ऊपर क्लोजिंग नहीं देता तो याद रखना मार्केट यहां से बहुत ज्यादा नीचे जाने वाला है। ठीक है, दे दिया मैंने जो बोला था सिंपल वर्ड्स में। अगर मार्केट इस लेवल्स को ब्रेक नहीं कर पाता, जल्दी से जल्दी 200 मूविंग एवरेज को क्लेम नहीं कर पाता, तो आप समझ लेना बहुत बड़ा फॉल आने को है। We are about to go at least 15-20% in 6 months time, but शुरुआत अभी से होती है। ठीक है, तो I will suggest you how to trade. भाई अगर गैप डाउन खुलता है तो रुक जाना, देखना, कंसोलिडेट होने देना, शॉर्ट कर देना। फिर अगर गैप डाउन खुलता है तो शॉर्ट भी कर सकते हो पिवट पॉइंट्स को लेकर के। और अगर साइडवेज खुल के खुलता है ना, तो ये आपका पहला शॉर्ट पॉइंट है जहां आपको बेरिश कैंडल मिली, ये आपका दूसरा शॉर्ट पॉइंट है, ये आपकी बेरिश कैंडल रही, और ये आपका तीसरा शॉर्ट पॉइंट है। मैं तीन जगह बता दिया आपको, 16337, 16500, 16700, ये तीन जगह हैं जहां पे आप शॉर्ट कर सकते हो। अगर आपने ये चीज सुनी है बाय the dip, कई बार सुना होगा, वो बुलिश मार्केट का था। बेरिश मार्केट का भी आप मेन सुन लो जो है, that is sell on rise. Now we are not in buy on dip situations, we are sell on rise situation until we are below 200 EMA. The moment we close above 200 EMA, sell on rise until we are below 200 EMA. ये लिख दिया मैंने टेक्निकली, ठीक है। तो this is the technical language I have used. ये तीन सिचुएशन पे आपको शॉर्ट करना है। जब भी, भी आपको रेजिस्टेंस मिलेगा, मैंने बड़े लेवल दे दिए डेली टाइम फ्रेम, इसलिए संभल के देखना। और जब ये 200 मूविंग एवरेज के ऊपर चला जाए तो मैं फिर से वीडियो बना दूंगा पक्का, ऐसा है कि मैं निफ्टी अबव 200 ईएमए में। Now what's the strategy right now? All the traders watching this video, like it or not, just you have to short the market the moment it is coming nearby 16334, 16500 और the 200 moving average daily time frame पे। तो ये आपके लिए स्ट्रैटेजी है। निफ्टी अभी चार दिन है निफ्टी के पास, चार दिन के अंदर अगर मार्केट साइडवेज चला जाता है, अगर इसे ब्रेक नहीं कर पाता है, guys be ready to short, लंबा शॉर्ट करने के लिए रेडी रहना, अच्छा खासा शॉर्ट करने के लिए। पहला सपोर्ट लेवल आएगा, मैं वो भी बता देता हूँ, पहला सपोर्ट लेवल आएगा ये वाला एरिया, जहां पे मार्केट कंसोलिडेट करेगा fifteen thousand seven eight hundred के आसपास, पंद्रह हजार आठ सौ, चार सौ पॉइंट दूर है। ये आएगा हम लोगों को पहला सपोर्ट एरिया, जिसमें अगर मार्केट इस रेंज में रुक गया, पंद्रह नौ सौ से लेकर के पंद्रह छह पांच सौ तक की रेंज में अगर रुक पाता है, पंद्रह छह सौ की रेंज में, तो अच्छी बात है। और अगर इस एरिया को नहीं संभाल पाता है तो हमें फर्दर डाउन साइड देखने मिलेगा, जो कि काफी ज्यादा डैमेज कर सकता है लोगों के लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो को। लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो को मैं, मैं एक वीडियो बनाता हूं जिसमें हम कौन-कौन से STOCKS में इन्वेस्ट करना चाहिए, किसमें मैं कर रहा हूँ, कौन से म्यूचुअल फंड में मैं और एनएवीज बाय कर रहा हूं, मैं वो भी शेयर करूंगा आप लोग के साथ। बट आप लोग जिसमें भी आप लोग इन्वेस्ट करते हो ना, उसमें इन्वेस्ट करते रहना। अगला सपोर्ट आएगा चौदह दो सौ के आसपास का। So these are the future prospects of Nifty. This was a detailed video only on Nifty. I hope you liked it. Hindi में आखिरी में दो मिनट में क्लियर करूं क्या करना है। आपको सिर्फ ये लेवल्स पे नजर रखनी है कि अगर मार्केट साइडवेज वगैरह खोल के उसको टच करता है थ्री थ्री जीरो और पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे या थर्टी मिनट्स के टाइम फ्रेम पे आपको एक रेड कैंडल या लॉन्ग विक मिलती है, शॉर्ट कर दो, पुट खरीद लो, कॉल शॉर्ट कर दो, फ्यूचर शॉर्ट कर दो। और देखो ये निफ्टी है, ये ओवरऑल मार्केट की कहानी बताता है, तो STOCKS में भी ये चीज काम करेगी जो निफ्टी इन्फ्लुएंस STOCKS हैं। अगर ये इस गैप को फिल करने की कोशिश करता है और फिर सिक्सटीन फाइव हंड्रेड के आसपास रिजेक्शन लेता है, भाई शॉर्ट कर दो। अगर ये इसके यहाँ पे आके शॉर्ट, एक शॉर्ट पोजीशन मिलती है, शॉर्ट कर दो। बाय करना रुक जाना, you can look wait for the retest, but यहाँ पे रीटेस्ट हो चुका है। एक स्विंग ट्रेडर की कहानी होती है ये वाली, इसमें मुझे मिल चुका है, I love this, ये मुझे मिल चुका है। मार्केट अगर डाउन साइड स्लाइड करता है तो पंद्रह हजार नौ सौ का टारगेट बहुत आराम से हम लोगों को मिलेगा आने वाले हफ्ते में। तो चलो चार दिन देखते हैं निफ्टी क्या रिक्लेम कर पाता है। अगर निफ्टी इन चार दिनों में रिक्लेम नहीं कर पाया टू हंड्रेड मूविंग एवरेज को या इस गैप को नहीं फिल कर पाया, will become bears for the short term trend. ठीक है, तो चलो गाइस, अगर अच्छा लगा तो वीडियो लाइक कर देना। आपको अच्छा लगता है ऐसे सिचुएशंस पे, करंट सिचुएशंस में वीडियो बनाऊं तो लाइक कर देना। I don't know views कितने आएंगे, जितने भी व्यूज आएंगे उस अगर मेरे को लाइक्स मिलते हैं I feel good. So please like the video, that makes me happy. And see you soon, I mean see you tomorrow in the market analysis video. Bye bye bye. अच्छा हाँ, एक चीज और बतानी थी, थैंक यू सो मच। आप सब लोगों ने Q&A के लिए जो क्वेश्चंस मांगे थे, क्वेश्चन तो भर भर के भेज रहे हो आप लोग। ग्यारह लोगों ने अपने वीडियो भेजे हैं कि सर मेरे को ये प्रॉब्लम है, मेरे को वो प्रॉब्लम है। आपके फेस पे दिख रहा है आप कितने सीरियस हो और कितनी बड़ी प्रॉब्लम है। मैं पक्का एक बहुत प्यारी वीडियो सीरीज बना रहा हूँ, अभी भी मौका है। मैं इस वीडियो के लिंक में भी डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ। इस वाले में सिर्फ और सिर्फ जितने लोगों को वीडियो अपलोड करना है, अपने वीडियो बना के भेजो। मैं आपके वीडियो को सुन के समझ के डिटेल्ड आंसर करूंगा। मैं आपको, मेरे से बात करनी ना आप लोगों को, भेजो अपनी क्वेरीज, मैं आपके लिए प्रॉपर वीडियो सीरीज रन कर दूंगा। Every day five P M one video will come. एक या दो लोगों का क्वेरी रहेगा, वीडियो चलेगा उनका, मेरा आंसर आएगा। हर दिन पांच बजे मैं ऐसी सीरीज बना सकता हूं। भेजो अपने वीडियोस, क्या सवाल है, मैं गूगल फॉर्म्स में डालो, I will reply you. Okay, only one thing, make sure you like the video, you post a comment and you subscribe अगर आपने नहीं किया है तो। दैट्स इट। हम वन मिलियन पहुंचने वाले हैं और अब मैं बहुत ज्यादा मूड में हूं बहुत अच्छा कंटेंट डिलीवर करने के लिए आप लोगों के लिए, बहुत सारी सीरीज बनाने के लिए। So let's do it, let's go ahead together one million की जर्नी पे। ठीक है, thank you so much guys, bye bye, see you soon tomorrow.